Hi everyone, this is Robin Sharma और uh, मैं आपके सामने हाजिर हूँ इस सेशन के अंदर जहाँ पर मैं डिस्कशन करूँगा आपके 2023 के SSC CGL examination paper की तैयारी के लिए। सेशन का टाइटल आपने देखा होगा और आज का जो डिस्कशन हमारा रहेगा वो रहेगा आपका Quantitative Aptitude and Reasoning के ऊपर। एक एक करके दोनों चीज़ों को डिस्कशन करेंगे। मैं दोनों के सेपरेट वीडियोस नहीं बनाना चाहता था क्योंकि एज सच कोई बहुत बड़ी चीज़ होती नहीं है। आप सभी लोग जो जो तैयारी कर रहे हैं, जिस जगह से तैयारी कर रहे हैं, आप बस बेसिक तरीके से इन दोनों चीज़ों को फॉलो कीजिएगा, आपको रिजल्ट्स मिलेंगे और आपके अपकमिंग इस पेपर के अंदर आपको आपके मार्क्स के अंदर इम्प्रूवमेंट देखने के लिए मिलेगी। तो रीजनिंग एंड Quant, CGL के एग्जामिनेशन पैटर्न्स आप सभी को पता होंगे, क्वालिफिकेशन नेचर का है। एक चीज़ आप सब लोग हम बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से अपने दिमाग के अंदर रखिएगा कि ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें आप लोग कि यार मेंस के लिए या फिर प्री के लिए मेरे पास कितना टाइम है। देखो अभी आपके पास साढ़े तीन चार महीने हैं प्री को लेकर, सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है। क्वालिफाई कर लोगे उसके बाद आपको डेढ़ दो महीना एक्स्ट्रा मिल जाएगा आपके मेंस तक के लिए। तो एक तरीके से आपके पास उतना समय है जितना समय एक्चुअली में इस पेपर को निकालने के लिए ज़रूरत होती है, समझ रहे हो? तो इस साढ़े तीन चार महीने के अंदर रीजनिंग और Quant वाला जो आपका पच्चीस पच्चीस सवालों का सेक्शन है वो कैसे कवर हो जाए, उसमें कैसे आप अपने इतने मार्क्स लेकर आ पाओ कि जो आपकी कट ऑफ है और जो कि बहुत ही हल्की कट ऑफ जाती है अब आपके प्री एग्जामिनेशन की, उसको आप क्लियर कर लो। ठीक है। अगर मैं देखो बात करूं कट ऑफ की, 2022 के सीजीएल को आपने फॉलो किया होगा तो आप सभी को पता चला होगा कि जनरल कैटेगरी की सीजीएल के एग्जामिनेशन की लगभग 114 कट ऑफ गई। एंड then वो फिर आप अपना कैटेगरी वाइज अपने हिसाब से उसको देख सकते हैं कि कट ऑफ कितनी जाती है। एग्जामिनेशंस के जो आपके क्वेश्चंस थे वो आपने देखे होंगे, उससे आपको आइडिया लगा होगा कि ऐसे कोई बहुत कठिन और बहुत ज़्यादा टफ सवाल आपसे नहीं पूछे जाते हैं। ठीक है। तो कोई भी नया भी स्टूडेंट हो जिसने अभी हाल फिलहाल में तैयारी भी करी नहीं, स्टार्ट करी हो, मैं उनको लेकर ये आपका सेशन बनाऊंगा ताकि आप इन स्ट्रैटेजीज़ को फॉलो करके अपने अपकमिंग इस पेपर के अंदर Quant और रीजनिंग के सेक्शन के अंदर अच्छा स्कोर कर पाएँ। रीजनिंग से स्टार्ट कर लेते हैं। देखो आप सबसे पहला काम ये कीजिए कि आप अपना सिलेबस समझ लीजिए, रीजनिंग निकालिए, Quant निकालिए, दोनों के सिलेबस को अपने सामने रखिए। मैं आपसे रीजनिंग की बात करूं, आपका वर्बल आता है, आपका नॉन वर्बल आता है, आपका लॉजिकल रीजनिंग आता है। टॉपिक्स आपको किसी भी वेबसाइट से मिल जाएंगे। अनअकैडमी के ऊपर आप अवेलेबल हो तो अनअकैडमी के एजुकेटर्स से आपको जानने का मौका मिल जाएगा क्योंकि उन्होंने पूरा सिलेबस करा रखा होगा। लेकिन मैं एक जनरल वे में बात करता हूँ कि अगर आपने कोई चीज़ ज्वाइन नहीं भी कर रखी है तो वहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, आप सिलेबस निकाल लीजिए आपका अपनी इस General Intelligence का, जिसको हम रीजनिंग भी कहते हैं। इसको एक बार देखिए कि क्या क्या चीज़ें आती हैं एंड then उसके बाद उसका आप एक बार कॉन्सेप्ट क्लियरिंग कर लीजिए।
चाहे आप किसी प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए हैं, आप यूट्यूब से वीडियो देख रहे हैं या फिर आप कोई भी आपका सोर्स हो जहाँ से आप अपनी इन चीज़ों को कवर कर रहे हैं, एक बार आप उसका कॉन्सेप्ट ज़रूर अपनी आंखों के सामने से निकाल दीजिए। लर्नर्स बहुत हल्के में ले जाते हैं, उनको लगता है कि यार ठीक है रीजनिंग ही तो है, ऐसे तो सवाल आसान आसान से आते हैं। ऐसा नहीं करना है। रीजनिंग 25 सवाल आएंगे, अगर मान लो कि आपके वो 25 में से चौबीस सवाल ठीक हो गए तो समझ रहे हो ना कि आप अगर किसी और पेपर के अंदर अगर आप उतना अच्छा नहीं परफॉर्म कर पाए तो यहाँ पर एक अच्छा अपने पास एक कलेक्शन आपके पास होगा। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करना है, अपने टॉपिक्स निकालने हैं। टॉपिक्स को देखने के बाद उनके कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर करने हैं एंड then उसके बाद करनी है आपको प्रैक्टिस। सर प्रैक्टिस कहाँ से करें, कौन सी चीज़ ले लें, कौन सी बुक ले लें? बुक वगैरह का मैं नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन आप इतना समझ लीजिए कि पिछले सालों के पेपर्स में आए हुए आपके सवाल आपको सबसे ज़्यादा करने हैं। सीजीएल 2022 के प्रीलिम्स के पेपर मार्केट में अवेलेबल होंगे, ले लीजिए। जितनी भी शिफ्ट थी हर शिफ्ट के रीजनिंग के क्वेश्चंस उठा लीजिए और उनको आप बढ़िया से करना शुरू कीजिए। आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है, इधर उधर जाने की भी ज़रूरत नहीं है। मैं आपसे CHSL के पेपर की बात करूं, अभी CHSL का आपका प्रीलिम का पेपर चल रहा है, आप CGL की तैयारी कर रहे हो, कुछ टाइम रुक जाओ, आपके इसके पेपर्स बाहर आ जाएंगे, इसकी रीजनिंग कर लेनी है। और CGL prelims के पहले जो भी आपके पेपर कराए गए थे, मतलब कुल मिलाकर पिछले 3-4 सालों के प्रीलिम्स प्लस प्रीलिम्स में क्योंकि पूछे जाते हैं तो प्रीलिम्स के आपको रीजनिंग के सवाल अच्छे से करने हैं। अच्छे से करने का मतलब ये है कि एक सवाल को करने में अगर आपको दो एक मिनट, डेढ़ मिनट या 40 सेकेंड लग रहे हैं तो उस पर और इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश करनी है कि यार कल को अगर ये चीज़ मुझे दिखी ना तो मुझे ये गलत नहीं छोड़ना है। आप मेरी बात समझ रहे हो? तो ये आपको करना है। रीजनिंग को लेकर जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, जितना ज़्यादा पिछले सालों के पेपर के सॉल्यूशंस क्वेश्चंस के आप देखोगे, उतना ज़्यादा आपको अच्छा फील होगा। ये रही हमारी रीजनिंग की बात। सिलेबस निकाला, कॉन्सेप्ट्स क्लियर करे, प्रैक्टिस उठाई, कहाँ से उठाई, पिछले सालों के सवालों से उठाई और उनको रेगुलरली इंप्रूव करने की कोशिश करी। यानी कि उसमें अगर आप कम से कम समय लेंगे, I think आपके लिए उतना ज़्यादा ही बेटर रहेगा। ये पहली चीज़ रही जो कि मैंने आपसे आपके रीजनिंग पार्ट को कवर करने की बात यहाँ पर की। अगली चीज़ जो आपके सामने आती है वो आती है आपका Quantitative Aptitude. बहुत ज़्यादा घबराए हुए लोग रहते हैं कि सर समझ में नहीं आता है, ये तो सारा का सारा बाउंसर चला जाता है, कुछ बता दीजिए, कुछ बता दीजिए, कुछ बता दीजिए। सेम चीज़, दो पार्ट हैं आपके, एक एडवांस मैथमेटिक्स, एक आपका अरिथमेटिक। अरिथमेटिक के अंदर percentage, ratio and proportion, C I S I, time speed and distance, time and work, average, ये सारी चीज़ें आपको नज़र आती हैं। ठीक है, एडवांस मैथमेटिक्स के अंदर आपका एलजेब्रा, आपका ट्रिग्नोमेट्री, मेंसुरेशन, आपका ज्योमेट्री, आपका D I number system type की चीज़ें आ जाती हैं। अब आपको क्या करना है, ऑब्वियसली सिलेबस आपको करना होगा। जो भी सोर्स है, जिस भी सोर्स पर आप अपना, जहाँ से भी आप अपनी तैयारी कर रहे हो, एक बार वहाँ से आप कॉन्सेप्ट्स को निकाल लीजिए। अब देखो टाइम आपका कम है, मैं आपसे यही कहूँगा कि ऐसा मत करना कि एकदम आप नॉर्मल नॉर्मल होकर चल रहे हो, थोड़ा सा तेज़ी से करना, क्योंकि एक बार आप कॉन्सेप्ट्स कर लोगे तो एटलीस्ट जो आप प्रैक्टिस की मैं बात कर रहा था कि पिछले सालों के पेपर्स को आपको उठाकर उसके क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, उस पर आप ज़्यादा टाइम दे पाओगे।
तो एक बार कॉन्सेप्ट्स आपने निकाल लें धीरे धीरे करके टॉपिकल वाइज अपने फॉर्मूलाज और बाकी के जितने भी कॉन्सेप्ट्स या फिर अलग अलग तरीके के सवाल आपसे आपके एग्जामिनेशंस के अंदर पूछे जाते हैं वो देखने हैं। एंड देन उसके बाद आपको उठा लेना है आपके अपने लगभग लगभग पिछले दो तीन सालों के प्रीलिम्स के पेपर्स। नॉट ओनली सीजीएल, आप CHSL के उठाइए, आप एमटीएस उठाइए, आप सीपीओ उठाइए, ये हर एग्जामिनेशंस के पेपर्स को आपको उठाना है। अगेन फिर वही वाली बात कहूँगा, ऐसे नहीं है कि आपने कोई एक सवाल देख लिया किससे रिलेटेड, आपका फॉर एन एग्जांपल मेंसुरेशन से रिलेटेड, तो खुश नहीं हो जाना है कि वाह हमने तो आज यहाँ पर एरिया निकाल लिया या वॉल्यूम निकाल लिया है। ये सब हरकतें नहीं कर रही हैं। आपको कोशिश यही करनी है कि अगर कोई सवाल आपने पहली बार कहीं पर देखा, आपने उसको सॉल्व किया, अगर ये सवाल मुझे अगली बार दिखता है तो अगली बार मैंने इसको छोड़ना नहीं है। यानी कि अगर अब मुझे एक मिनट लगा था ना इस सवाल को करने में, तो अगली बार मुझे इस सवाल को करने में एक मिनट से तो कम ही लगना चाहिए, चाहे वो एक ही सेकंड कम क्यों ना हो। तो ये चीज़ मैं आपसे कहना चाहता हूँ। आई थिंक आप पर्पस समझ गए होंगे, अंडरस्टैंड योर सिलेबस। जैसे मैंने Quant की बात करी, मैंने रीजनिंग की बात करी, आपने टॉपिक्स अपने देख लिए, उनके कॉन्सेप्ट्स या फिर उनके थ्योरेटिकल क्लासेस को लगा लिया कि आपके अलग अलग टॉपिक से संबंधित कैसे कैसे तरीके के सवाल बनते हैं, वो देख लिया। अगली चीज़ आपको क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस करने का सबसे बड़ा तरीका पिछले सालों के पेपर के सवाल, और बहुत ज़्यादा पीछे मत जाइए, सिर्फ आप एक दो साल के अंदर जो आपके पेपर हुए हों उनको निकालिए, that will be more than sufficient for you. और अगर आपने ऐसी अपने साथ ईमानदारी रखते हुए ये कर लिया ना, मुझे नहीं लगता कि आपको इन दोनों आपके टॉपिक्स के अंदर अच्छा स्कोर करने से कोई भी रोक पाएगा। ठीक है, स्टिल अगर आपको लगता है कि कुछ चीज़ और मिसिंग है, क्या करें कैसे करें, तो आप मुझसे बातें कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको आ, मेरा जो इंस्टाग्राम हैंडल है उसका भी लिंक मिल जाएगा। रॉबिन सरजी करके आप इंस्टाग्राम पर मुझे सर्च करके वहाँ पर मुझे अपने मैसेज और डाउट भेज सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। कोई भी दिक्कत आती है आप मुझसे ज़रूर पूछिएगा। एक छोटी सी जानकारी मुझे देनी थी क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के मुझे रेगुलरली क्वेरी आते रहते हैं कि सर Quant बता दीजिए, रीजनिंग बता दीजिए। This is the best way आपके एग्जामिनेशन से पहले के इस साढ़े तीन तीन महीनों के अंदर। बाकी बीच बीच में मिलता रहूँगा। अगली वीडियो में जीएस और English के ऊपर आपसे डिस्कस कर लूँगा, उस पर चर्चा कर लेंगे कि मैं आपको क्या प्रोवाइड करा सकता हूँ और आप अपने एंड से किस तरीके से अपने अपकमिंग पेपर की तैयारी में अच्छा स्कोर कर सकते हैं या फिर अपने अपकमिंग पेपर के लिए अपने आप को तैयार कर सकते हैं। तो ठीक है, फिर आज के लिए इतना ही। मिलूंगा मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। कोई और आपका साथी जो कि आपके साथ तैयारी के अंदर जुड़ा हो, आप उसके साथ भी ये वीडियो शेयर कर सकते हैं, मुझसे जुड़ सकते हैं। मैंने आपको बाकी की चीज़ें बता दी, इंपॉर्टेंट लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। मिला जाएगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.